किसान भाइयों नमस्कार। आज की वीडियो में बात करने वाली है सरसों की दो सबसे प्रसिद्ध और सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली वैरायटियों के बारे में। ये वैरायटी बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है और किसान भाइयों को पिछले कई वर्षों से बहुत ही अच्छी पैदावार देती हुई आ रही है। पहली वैरायटी का जो नाम है, इसका नाम है Pioneer की पैंतालीस एस छियालीस और जो दूसरी वैरायटी है उस वैरायटी का नाम है Bayer की बावन बाईस। किसान भाइयों, आपको इन दोनों ही वैरायटियों की संपूर्ण जानकारी दी जाएगी, इनकी बुआई का समय, तेल की मात्रा, पकाई का समय और किसान भाइयों बीज की मात्रा, सिंचाई की मात्रा और आपको इनकी कितनी पैदावार मिलती है। किसान भाइयों, आप वीडियो को पूरा देखेगा और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। और आपको नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। आप कुछ पूछना चाहते हो तो उस लिंक पर ओके करके हमसे कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो किसान भाइयों, शुरू करते हैं इस वीडियो के बारे में। किसान भाइयों, पहले बात करते हैं Pioneer की पैंतालीस एस छियालीस वैरायटी के बारे में। आप इसकी बुआई 15 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक कर सकते हैं। यदि आप मशीन की सहायता से बुआई करते हैं तो आपको एक किलोग्राम बीज की मात्रा लेनी होगी। यदि आप छिटक विधि से अपनी सरसों की बुआई करते हैं तो आपको एक किलो दो सौ ग्राम के आसपास लगभग अपनी सरसों के बीज की जो मात्रा है वह लेनी होगी। किसान भाइयों, यह वैरायटी 125 से लेकर 130 दिन के मध्य में पक कर तैयार हो जाती है। यदि आप सरसों के बाद अपने गन्ने की बुआई करते हैं तो आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं, क्योंकि यह कम समय में पक कर तैयार होती है। यदि इसकी कुछ विशेषता की बात की जाए तो इस वैरायटी में आपको बहुत ही कम रोग देखने को मिलेंगे। यह रोगों से रेजिस्टेंस बनाई गई है। किसान भाइयों, आपने देखा होगा कि जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, बहुत ज़्यादा पाला पड़ता है तो हमारी सरसों की फसल बेकार होने लगती है। अन्य वैरायटी के मुकाबले में यह वैरायटी ठंड से बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित रहती है। किसान भाइयों, इस वैरायटी में आपको शाखाएँ ज़्यादा देखने को मिलती है। इस वैरायटी का दाना मजबूत होता है, ज़्यादा वजनदार होता है और दाना मोटा भी होता है। किसान साथियों, इस वैरायटी का तना भी मजबूत होता है। तेज़ हवा और तेज़ बारिश में यह नीचे नहीं गिरेगी, जिस कारण से किसान भाइयों को एक अच्छी पैदावार देखने को मिलती है। यदि इसके पौधे की हाइट की बात की जाए तो इसके जो पौधे की हाइट होती है वह 160 सेंटीमीटर से लेकर 180 सेंटीमीटर तक होती है। आपको इसमें 42 परसेंट तेल की मात्रा देखने को मिल जाएगी। यह वैरायटी मात्र दो से लेकर तीन सिंचाई में ही पक करके तैयार हो जाती है। आप इसकी बुआई हरियाणा, पंजाब, बिहार, राजस्थान, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली इन सभी राज्यों में कर सकते हैं। और जिन जिन जगह पर सरसों की बुआई की जाती है उन जगह पर भी आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं। यदि इसके कुल उत्पादन की बात की जाए तो आप इस वैरायटी से तेरह क्विंटल से लेकर सोलह क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। यदि इसके प्राइस की बात की जाए तो पैंतालीस एस छियालीस का एक किलोग्राम बीज लगभग नौ सौ रुपये के आसपास मार्केट में मिल जाएगा।
तो आप
किसान भाइयों, अब बात करते हैं Bayer की बावन बाईस सरसों की वैरायटी के बारे में। यह बहुत ही प्रसिद्ध सरसों की वैरायटी है। आप इसकी बुआई अगेती भी कर सकते हैं और पछेती भी कर सकते हैं।
दोनों ही अवस्था में यह आपको बहुत ही अच्छा उत्पादन निकाल करके देती है। आप इसकी बुआई पूरे अक्टूबर माह में कर सकते हैं और पूरे नवंबर माह में कर सकते हैं। यदि इसकी बीज की मात्रा की बात की जाए तो यदि आप मशीन की सहायता से बिजाई करते हैं तो आपको एक किलोग्राम बीज लेना होगा। यदि आप छिटक विधि से बुआई करते हैं तो एक किलो दो सौ ग्राम आपको बीज की मात्रा लेनी होगी। इसके जो पौधे की हाइट होती है वह 170 से लेकर 180 सेंटीमीटर तक होती है। आपको इसमें 42 परसेंट तेल की मात्रा देखने में मिल जाएगी। इस वैरायटी का दाना मोटा होता है, काफ़ी वजनदार होता है और किसान भाइयों को बहुत ही अच्छा उत्पादन देने को मिलता है। किसान भाइयों, इसके जो पकने की समय अवधि है वह 125 से लेकर 130 दिन की है, यानी कि इस वैरायटी को भी आप यदि गन्ने की बुआई करते हैं तब लगा सकते हैं, क्योंकि किसान भाइयों यह भी जल्दी पक कर तैयार हो जाती है और आप अब जल्दी से अपने गन्ने की बुआई कर सकते हैं। किसान साथियों, इस वैरायटी को रोगों से रेजिस्टेंस बनाया गया है। आपको इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। यह वैरायटी मात्र दो सिंचाई में पककर तैयार हो जाती है। यदि राज्यों की बात की जाए तो आप इसको उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, बिहार, राजस्थान, झारखंड, उत्तराखंड, दिल्ली इन सभी राज्यों में लगा सकते हैं। बायर की बावन बाईस सरसों की वैरायटी से आपको एक पौधे से लगभग 25 से लेकर 30 शाखाएं देखने को मिल जाएगी और किसान भाइयों इसमें ज़्यादा फुटाव भी होता है। यदि इसकी कुल पैदावार की बात की जाए तो आपको इस वैरायटी से 14 क्विंटल से लेकर 18 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन देने को मिल जाएगा। यदि इसकी कीमत की बात की जाए तो आपको एक किलोग्राम बावन बाईस का बीज लगभग साढ़े सात सौ रुपये का मार्केट में मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, मैंने आपको इन दोनों ही वैरायटियों के बारे में एक सही जानकारी दे दी है। यदि आपको कुछ और पूछना हो या कुछ और जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, अन्यथा हमारे टेलीग्राम चैनल पर हमें मैसेज भी कर सकते हो। तो किसान भाइयों, मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।